क्वार्टर हुआ यानी लंगड़ा बुखार हुआ है। अब लंगड़ा बुखार हुआ है ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया के कारण और आपके पास इंजेक्शन है इनरोफ्लोक्सासिन, तो आप वहां पर मत लगाना। साथियों, आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि ग्राम नेगेटिव इंजेक्शन और ग्राम पॉजिटिव इंजेक्शन किन किन बीमारियों पर कैसे काम करते हैं, वह कौन से इंजेक्शन है जो केवल ग्राम पॉजिटिव पे काम करते हैं और कौन से इंजेक्शन है जो ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया पे काम करते हैं, और वह ऐसे कौन से इंजेक्शन है जो दोनों तरह के बैक्टीरिया पे काम करते हैं, और वह कौन सी बीमारियां हैं जिनमें केवल ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है और जो केवल ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया के कारण होती है और जो केवल ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया के कारण होती है। तो आज आपको इसी के ऊपर संपूर्ण नॉलेज मिलने वाला है, संपूर्ण जानकारी मैं आपको दूंगा। तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करो और साथ ही साथ अभी से लाइक कर दे, क्योंकि ऐसे नॉलेजेबल वीडियो हमारे चैनल पर आपको मिलते हैं। तो साथियों, वीडियो को शुरू करते हैं। ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया के कारण होने वाली बीमारियां लंगड़ा बुखार है। अब यह लंगड़ा बुखार ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया के कारण होता है। पशु लाल पेशाब कर रहा है, गाभिन नहीं है, ब्याह वो उसको 6 महीने हो गए, अगर वह लाल पेशाब कर रहा है तो वह ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया के कारण कर रहा है। ब्राक्सी हो गया पशु को, भेड़ बकरियों को, तो वह ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया के कारण कर रहा है। पशु के नाक से खूब खून आ रहा है, पशु ज़्यादा मात्रा में दस्त कर रहा है, तो वह एंथ्रेक्स हुआ है, वह एंथ्रेक्स रोग ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया के कारण हुआ है। और इसके अलावा पशु को टिटनेस हुआ है, अगर कहीं पर आपको टिटनेस का केस मिले तो वह टिटनेस भी ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया के कारण होने वाली बीमारी है। इसके अलावा बात आती है ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया से उत्पन्न होने वाली कौन कौन सी बीमारियां हैं। गलघोटू, गलघोटू के अलावा फुट रोट, जिसमें पशु के पैर पक जाते हैं, खुर सड़ने लगते हैं। इसके अलावा ब्रुसेलोसिस, जिसमें पशु का गर्भपात हो जाता है, उस गर्भपात में भी ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया काम कर। इसके अलावा जो काफ रहता है, जो बफेलो काफ रहता है, अगर वह सफ़ेद दस्त कर रहा है तो वह दस्त भी ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया के कारण पशु करता है। इसके अलावा अगर पशु को टीबी रोग हो गया है तो टीबी रोग भी ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया के कारण ही पशु में होता है। ये मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, ये मैं आपको इसीलिए बता रहा हूँ ताकि आप आगे अच्छे से समझ सके। क्यों? क्योंकि मैं इंजेक्शन भी आपको ऐसे ही बताऊंगा कि यह इंजेक्शन ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया पे काम करता है और ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया पे काम करता है। तो आपको पता भी होना चाहिए कि ग्राम नेगेटिव और ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया से कौन कौन सी बीमारियां उत्पन्न होती है। तो आप इस वीडियो को 2 से 3 बार रिपीट कर करके देखिए, तभी आपको पूरी तरीके से समझ में आएगा। इसके अलावा जो वुडन टंग होती है, जो लक्कड़ जीभ, पशु की जो जीभ लक्कड़ जैसी हो जाती है जिस बीमारी में, वह बीमारी में भी ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया काम करता है। यानी गलघोटू, गलघोटू के अलावा ब्रुसेलोसिस, बच्चों के सफेद दस्त और वहां पर लक्कड़ जीभ, पशु की टीबी और फुट रोट, इन यह बीमारियां सभी ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया के कारण उत्पन्न होती है। इसके अलावा ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया से उत्पन्न होने वाली बीमारियां कौन कौन सी है? एंथ्रेक्स है, पशु का ब्लैक वाटर है, लाल पेशाब अगर पशु कर रहा है तो वह भी ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया के कारण, बोटुलिज्म, भोजन विषाक्तता, टिटनस, ये सारी बीमारियां टिटनस के अलावा अब ये आपने समझ लिया। अब बात करते हैं कि ग्राम नेगेटिव इंजेक्शन कौन से, ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया पे काम करने वाले इंजेक्शन कौन से, और ग्राम नेगेटिव और ग्राम पॉजिटिव दोनों बैक्टीरिया पे काम करने वाले इंजेक्शन कौन कौन। तो सबसे पहले बात करते हैं कि ग्राम पॉजिटिव एंटीबायोटिक कौन सी जो केवल ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया को ही मारेगी। इसमें सबसे पहले एंटीबायोटिक आती है बेंथिपिन LA और बेंथिपिन 3P, यानी 45 पेनिसिलिन, जिसको हम बेंजाथिन पेनिसिलिन बोलते हैं, जो बेंथिपिन 3P के नाम से भी एंटीबायोटिक आती है और बेंथिपिन LA के नाम से भी एंटीबायोटिक आती है। यह एंटीबायोटिक केवल ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया को मारती है। इसके अलावा 48 लाख से यूनिट से इंजेक्शन आता है हमारे, इंजेक्शन 40 लाख आता है, इंजेक्शन 20 लाख इंजेक्शन आते हैं। ये सारे इंजेक्शन क्या करते हैं, इसमें केवल ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया को मारने वाले केवल 3 ही ऐसे इंजेक्शन है जो केवल ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया को ही मारेंगे। जैसे आपने बेंथिफिन LA ले लिया, बेंथिफिन 3P ले लिया, 45 पेनिसिलिन ले लिया, 48 लाख इंजेक्शन ले लिया, 40 लाख का इंजेक्शन ले लिया, 20 लाख का इंजेक्शन, यह केवल ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया को मारेगी। यानी लंगड़ा बुखार हुआ, एंथ्रेक्स हुआ, इन बीमारियों में एक्टिनोमाइसिस, टिटनस, इनमें बहुत ही शानदार काम करेगा यह। लंगड़ा बुखार में तो आप बेंथिफिन 3P देखते ही लगा दे, बहुत ही शानदार रिजल्ट आएगा। इसके अलावा बात करते हैं कि ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया को मारने वाली कौन कौन सी एंटीबायोटिक है। अब ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया को मारने के लिए सबसे ऊंची और सबसे अच्छी एंटीबायोटिक है स्ट्रेप्टोमाइसिन। स्ट्रेप्टोपेनिसिलिन नहीं, केवल स्ट्रेप्टोमाइसिन। ये आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। यह इंजेक्शन काम करता है केवल ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया को मारने का, और यह केवल एक ही इंजेक्शन आता है, इसके अलावा कोई इंजेक्शन ही नहीं आता है कि वह केवल ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया को मारे। यही एक इंजेक्शन है जो केवल ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया को मारता है। अब इसके अलावा इंजेक्शन वह आते हैं जो ग्राम नेगेटिव और ग्राम पॉजिटिव दोनों तरह के बैक्टीरिया को किल करते हैं, और हमें वहां पर बहुत ही शानदार रिजल्ट देखने को मिलता है, क्योंकि वह ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया से उत्पन्न होने वाली बीमारियों को भी मारेगी और ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया से उत्पन्न होने वाली बीमारियों को भी मारेगी। यानी लंगड़ा बुखार को भी मारेगी, गलघोटू को भी मारेगी, एंथ्रेक्स को भी मारेगी, बच्चों की सफेद दस्त को भी मारेगी। इंजेक्शन जेंटामाइसिन, यह हर तरह के बैक्टीरिया को मारने, बैक्टीरियल डिजीज में इसका बहुत ही शानदार रिजल्ट है। यह ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव दोनों तरह के बैक्टीरिया को मारता है। इसके अलावा इंजेक्शन आता हमारा डाइक्रिस्टिसिन, यह भी दोनों बैक्टीरिया को मारने का काम करता है, ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव दोनों तरह के बैक्टीरिया को मारने का काम करता है। इसके अलावा पेनिसिलिन ग्रुप से amoxirum fort, यह भी दोनों तरह के बैक्टीरिया को मारता है। मोक्सिकन क्लेव, यह भी इंजेक्शन दोनों तरह के बैक्टीरिया को मारता है। यानी आप वहां पर एमोक्सिसिलिन, क्लोक्सासिलिन इंजेक्शन लगा सकते हैं, ampicillin tazobactam, ampicillin sulbactam, ampicillin dicloxacillin, यह इंजेक्शन आप वहां पर बिल्कुल लगा सकते हैं। Amoxicillin sulbactam, amoxicillin cloxacillin, एम्पीसिलिन सल्बैक्टम, ये सारे एंटीबायोटिक जो भी मैंने बता रहा हूँ आपको, ये सारे इंजेक्शन दोनों तरह के बैक्टीरिया को मारने का काम करती है। इसके अलावा सल्फाडिमेडिन का इंजेक्शन आता है, Biotrim S, Biotrim LA, Biotrim IV, यह इंजेक्शन भी ग्राम नेगेटिव और ग्राम पॉजिटिव दोनों तरह के बैक्टीरिया को मारने का काम करते हैं। इसके अलावा इंजेक्शन टेरामाइसिन और इंजेक्शन oxytetracycline, यह भी दोनों तरह के बैक्टीरिया को मारता है। आप अब अच्छी तरीके से समझ गए होंगे कि आपको क्या करना है। आपके पास अगर मान लीजिए पशु को ब्लैक वाटर हुआ यानी लंगड़ा बुखार हुआ है, अब लंगड़ा बुखार हुआ है ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया के कारण और आपके पास इंजेक्शन है inrofloxacin, तो आप वहां पर मत लगाना। आप ये क्योंकि यह चतुर्थ श्रेणी का एंटीबायोटिक है, यह वहां पर आपको नहीं लगाना। आपको वहां पर पहले ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया को मारने वाली दवा कौन सी है, हमारा इंजेक्शन है बेंथिपिन 3P, यानी बेंजाथिन पेनिसिलिन ग्रुप का इंजेक्शन है। वह एक ही इंजेक्शन आपको पशु को लगाना जो 24 घंटे तक काम करेगा और वही इंजेक्शन उसको मारेगा। या आप वहां पर टाइलोसिन भी लगाए क्योंकि वह भी ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया पे बहुत ही शानदार असर करता है। अगर यह इंजेक्शन आपके पास न हो तब आप इंजेक्शन amoxirum फोर्ट या एमोक्सिसिलिन, क्लोक्सासिलिन, मोक्सल, ये जितने भी इंजेक्शन आते हैं, बायोट्रिम एस, बायोट्रिम आईवी, ये इंजेक्शन आप वहां पर पशु को लगा सकते हो। ऑक्सी भी आप वहां पर लगा सकते हैं गल अपने इसमें ब्लैक वाटर में, कहीं किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं। अब बात आती है गलघोटू में हम कौन सा इंजेक्शन लगाए, तो आप गलघोटू में सबसे पहले इंजेक्शन लगाए स्ट्रेप्टोमाइसिन। अगर आपके पास स्ट्रेप्टोमाइसिन ना हो तो आप पहले ही दिन पशु को इंजेक्शन या तो amoxirum फोर्ट लगाए या आप पशु को मोक्सल लगाए। यह इंजेक्शन आपको लगाए नहीं लगाना क्योंकि ये दोनों तरह के बैक्टीरिया को मारता है। अगर आप वहां पर इसमें इंजेक्शन अगर आप वहां पर बेंथिपिन 3P लगा देंगे तो कुछ काम नहीं करेगा, क्योंकि पशु को गलघोटू हुआ है और गलघोटू ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया के कारण हुआ है और आप जो बेंथिपिन 3P लगा रहे हैं यह ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया को मारने का काम करता है, तो यह इंजेक्शन वहां पर काम नहीं करेगा। अगर पशु को सफेद दस्त हो गए और आप वहां पर इंजेक्शन टाइलोसिन लगा रहे हैं, टाइलोसिन इंजेक्शन पशु के ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया को मारता, ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया को मारता है और आप वहां पर ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया पे इसको लगा रहे हैं तो आपको कोई फायदा नहीं मिलेगा। इसके अलावा अगर आप वहां पर पहचान लिए, अगर आपके पास ये ग्राम नेगेटिव वाले इंजेक्शन प्लेन इंजेक्शन नहीं है और ग्राम पॉजिटिव वाले प्लेन इंजेक्शन नहीं है, तो आप वहां पर इंजेक्शन amoxirum फोर्ट लगा सकते हैं। किसी भी कंडीशन में पशु को मोक्सल लगा सकते हैं, किसी भी कंडीशन में पशु को ग्राम पॉजिटिव बीमारी में रिजल्ट लेना है तो आप ग्राम पॉजिटिव वाला इंजेक्शन लगाएं, ग्राम नेगेटिव में आपको रिजल्ट लेना है तो ग्राम नेगेटिव वाला इंजेक्शन लगाएं। तो साथियों बस यही है इस ग्राम नेगेटिव और ग्राम पॉजिटिव का फंडा। आशा करता हूं कि आपको यह वीडियो अच्छे तरीके से समझ में आ गई हो। एक बार में यह वीडियो आपको समझ में नहीं आएगा तो आप इस वीडियो को दोबारा देखें और अच्छी तरीके से समझने की कोशिश करें, तभी आप ये फंडा समझ सकेंगे। तो साथियों वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक जरूर कर देना और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना, क्योंकि ऐसे और हेल्पफुल वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।